सर अगले साल दो बड़ी फिल्में देखने को मिलना वाली प्रभास की सलार और सलमान खान की टाइगर तरी क्या लगता कौन से विंग जादा चलेगी है वह है इस फिल्म का हिस्सा फिल्म बहुत हाइप बहुत ही जबरदस होने वाली और काफी ज़्यादा उम्मीद हो लेकर एर्रिस्पेक्टिव प्रभास की दो फिल्में फ्लॉक हुई है वह उनको छोड़ कर ठीखे तो जबरदस उने लिए मज़गा अगर की चले और काईगर उसके अंदर तो और डवल डवल धमाका हो जाएगा उस फिल्म के अंदर टाइगर की बात करें टाइगर अपने जगह पे बहुत ही जबर्दस ना होने वाला है अगर आप देख ले अभी की नहीं पिछले कुछ सालों में चले जाओ लाल सिंग चडड़ा वगेरा सबकों इंक्लूड करते हूँ और पिछले कुछ सालों में चले जाओ तीन चार साल के अंदर आप चले जाओ किसी भी फिल्म की बॉलिवुड में इतनी जादा हैप नहीं हुई है जितनी सिर्फ और सिर्फ टाइगर थ्री की हैप सबस्य जादा है किसी भी फिल्म के मुकाबले में तो ऐसे हमें उस फिल्म को आप समझ लूजे लिए कितना जबर्दस होगा तो बहुत जबर्दस एक्शन मास मसाला फिल्म हो मज़ा आ जाएगा देखके इस पर टाइगर दिवाली पर आएगी तो अक्टूबर वगेरा में अगले ही महीने शायद देखने को बिल जाए दिवाली के डेट जो अभी तक घुशित नहीं है पूरी तरीके से तो देखने होगा मज़ा आ जाएगा बहतरीन तरीके से जबरदस्त होगा टाइगर थी तो फिर अलगी बावाल धमाल मचाएगी बहतरीन होने वाली है तो काफी ज़दा उम्मीदे है उसमें शारुख खन कभी कैमी होगा तो शारुख सलमार एक बर फिर से साल के अंतित में पहले साल क जाइगा टाइगर में दोनों एक ही फ्रेम में दोबारा सात देखेंगे मज़ा आ जाएगा टाइगर सल्मान और क्यट्रीनकी फिर से साथ में देखने को मिलेकर बराल हश्मी का भी एक्शन देखना जाएगा तो काफी ज़देख सालार के लिए